हेलो दोस्तों स्वागते आप सभी का हमारे चैनल स्टडी फॉर एससी में गाइस आग 2 अगॉस्ट है और MTS का फर्स टे है आपका एक्जाम फर्स शिफ का एक्जाम खतम हो गया है सेकेंड फर्स शिफ अभी चल रहा है फर्स शिफ का एक्जाम है इस वीडियो में थोड़े से कोश्चन डिसकस करेंगे लगबग 12-15 कोश्चन में डिसकस करूँगा आपके साथ में GS सेक्षन के और उसके बाद रात में पूरे डे का जो इस वीडियों के और टोटल GS भी देखेंगे और तेखेंगे के एक्जाम किस ट्रेंड में चल रहा है क्योंकि आज एक्जाम जिस ट्रेंड में आपका चलेगा आने वाले दो-तीन दिन कम से कम वही ट्रेंड रहेगा उसके बाद जब वो ट्रेंड चेंज करेगा SSC यह आदत है इसके पहले के भी exam में हमने यही सारी चीज़े देखी है कि पहले दिन चो exam में उसने पूछ लिया बस उसी से related question वो आने वाले दो दिनों में तीन दिनों में वही question पूछता है और यह exam आपका एक मेहने तक लंबा चलने वाला है इसलिए एक trend पे तो पूरा 300 दिन exam नहीं चलेगा यह भी तससी को भी पता है क्योंकि बच्चे वही चीज़े पढ़ेंगे उन्हीं चीज़ों question के background की चीज़े पढ़ेंगे तो problem होगी किसी के लिए बहुत difficult और किसी के लिए easy हो जाएगा वो paper जिसका paper last में है तो यहाँ पर मैं आपको guide कर रहा हूँ कि आपका आज जिस trend में question आ रहे है यह question आपके यहाँ से 2-3 दिन chance है कि यही trend में चलेंगे 5 तारिक तक उसके बाद हो सकता है आपका trend change होगा लेकिन यहाँ पर हम लोग रोज daily basis पर किस trend में question आ रहे हैं उनके background में कौन से question पढ़ने चाहिए वो सारी चीज़े discuss करेंगे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि कौन से वो 10-12-15 question है तो बहुत सारे memory based question थे लेकिन confirm नहीं होता 100% के वही question आये थे यह मैंने 2-3 जगे से confirm किये है question तो वहाँ पर हर जगा same थे उसके बाद यह question में आप लोगों के साथ में discuss कर रहा हूँ इसके बाद शाम तक पूरा match का reasoning का English का जिये का एक साथ हम लोग discuss करेंगे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके रख लें और बेल आकन का पटन ज़रू दबाए उसके बाद एक एक करके इनके answer डिसकस करते हैं और इनके साथ हमको क्या पढ़ना होगा आने वाले shift में अगर आपका exam है तो उसके लिए वो चीज़े देखेंगे तो फर्स्टी question यहाँ पर आपका देखोगे तो related है यह currency जापान की currency आपसे पुछी हुई है और अगर आप लोग channel को पहले से follow कर रहे हो तो मैंने एक जबरदस वीडियो बनाई है जिसमें आपकी neighbor countries की currency, capital, उनका national anthem, उनका flag किस तरस यह चारों चीज़े एक ही साथ याद करना है आपको पूरे जितने neighbors country है उसकी trick है आप यहाँ पर उपर i button पे click करोगे तो वहाँ पर उसकी link आपको दूँगा या फिर आप नीचे description box में उसकी link आपको मिलेगी यह दोनों जगा में से एक जगा आपको उसकी link मिल जाएगी तो वहाँ से आप लोग पढ़ सकते हो अब यह trend आपका चलेगा currency पूछ लिया है और capital पूछेगा यह दो second question आप देखो देखके तो capital of chili पूछा है currency और capital काफी important हो जाता है यहाँ से आने वाले 3-4 दिनों में तो currency of Japan क्या है जापान की currency उसमें भी मैंने बताया था I think जापान की currency आपकी है yen अगर आपने यह critique करके आया है तो correct answer है इसके आगे जो है आने वाले बच्चों का जिनका exam आने वाले टाइम में है वो जितने भी नेबर कंट्री से पहले नेबर कंट्री से start करोगे आप लोग पाकिस्तान, श्री लंका, नेपाल, चाइना यह सब जो पडोसी बांगलादेश नेबर कंट्री है इनके national anthem भी याद करना है इनकी currency भी याद करना है इनका capital भी याद करना है उनका flag भी याद करना है flag में से color पूछ लेते हैं, उनके अदर dragon किस में है, यह सब चीज़े star को उनके flag में बने हुए हैं, किनके flag में बने हुए हैं, किनके flag में कितने colors हैं इस तरह के question पूछ लेते हैं तो आप लोग वो वीडियो देखो second question हो गया, third question है भारत छोड़ो आंदोलन कब शुरू हुआ था, तो भारत छोड़ो आंदोलन कोईट इंडिया movement शुरू हुआ था 1942 में, अब यह question हो गया, easy question था, अब इससे related आपको क्या याद रखना है, जितने भी movement हुए थे, modern history में देखना है आपको गांधी एरा में, और उससे related भी आजू भाजू में भी देख सकते हो, लेकिन गांधी एरा का खास्तोर से ध्यान रखो, जितने भी movement हुए थे, उन सारे movement कब शुरू हुए थे, किसने शुरू किये थे, यह आपको याद कर लेना है, ठीक है, question number 3 से, question number 4 क्या है आपका, father of green revolution in India, ठीक हरिद कर करांटी का जनक किसे कहा जाता है, यह इस type का question है, तो इसका answer था, Norman Borlog, ठीक है, अब इससे related आप दूसरी जो करांटी थी, उससे भी question आएगा, तो दूसरी कौन सी करांटी थी, आपकी blue करांटी थी, उसके बाद white करांटी थी, तो उसका answer क्या होगा, अगर white के बारे मैं आ आप बोलोगे वहाँ पर वेगिस कुरियान, और blue के बारे में पूछ लेगा, तो अरुन कृष्णन, इसका answer यह हो जाएगा, ठीक है, लिख के रख लो आप लोग, या फिर screenshot तो ले ही रहे हो, जो दूसरा extra बता रहा हूँ, वो लिख के रख लो, साथ में pen paper लेके बैटो, फिफ्ट question है, आपका बाबर का मकबरा कहा है, थोड़ा सा printing mistake है, यहाँ पर है बाबर का मकबरा कहा है, बाबर, अब बाबर से आप दो तिन चीज़े याद रखोगे, एक तो बाबर है, बाबर का मकबरा आप तो हो गया, इसका answer काबूल होगा, उसके बाद अगर पूछ ल यह उनकी नसल की बात हो रहे है ना, हिमायू का दिल्ली हो जाएगा, बाबर का हो गया, काबूल, बाबर का बेटा हिमायू, हिमायू का हो गया दिल्ली, उसके बाद अकबर, अकबर का हो गया जिकंदराबाद, और ऐसे इम PORТANT बादशाओं में देखेंगे, तो नीचे आ ना है, इनंका जो शाशन काल था? किस संसे लेके किस सं सं तक था? जैसरे यहां पर बाबर से रिडेटर्ड एक Tsch AU скаж दिया कि कहा पर उसका मगभरह है? अब ये भी पूछैगा ना कि बाबर किस एरा में इंडिया में था? उसका शाशन काल सं कहां से लेके कहां तक था, उसके बाद, उसके बाद, हिमायू का कहां तक था, अगवर का कहां तक था, किस सन में औरंगजेब का था, बाददुर्शा जफर कप था, टिपो सुल्तान कप था, इस तरह के question आएंगे, इसी तरह question कुछ पीछे जाएंगे, तो आपको सल्तनत, dynasty से question पुछे जाएंगे, कि लोधी dynasty, मुगल यह अपना, तूलग dynasty कब थी, लोधी dynasty कब थी, ठीक है, तो यह questions आपको याद रखने हैं, और important battles, battles से related भी एक question था, यहाँ पर include किया यह नहीं, मैंने पता नहीं, हाँ, पानीपत का battle का question था, एक एक करके ही चलते हैं, question number 5 आपको बता दिया, बाबर का मकबरा, अब governor of UP, UP के governor कौन है, यह current से question है, governor of UP, अब आपको इसके साथ में, जितने भी states हैं, union territories हैं, governors, chief ministers, यह दोनों चीज़े आपको याद करनी ही पड़ेगी, ठीक है, governor भी आपको याद करना पड़ेगा, और chief minister भी आपको याद करने पड़ेगे, दोनों चीज़े current affairs से related हैं, और इसके अलावा, CHSL से मैं आपको बता रहा हूँ, appointment से काफी question आये थे, ministry में appointment जो नए नए, ministry में अभी new government बनने के बाद, नए ministry हुई है, उससे question बन रहे थे, इसके अलावा question पूछा गया था, एक यहाँ पर include नहीं किया है, मैंने, राजे सबा, लोग सबा, सबसे ज़्यादा लोग सबा seat कहां से आती है, तो सबसे ज़्यादा लोग सबा seat 80 seat आती है, उसके बाद question अगर यह तो आया था, सबसे ज़्यादा लोग सबा seat तो आने वाले टाइम में आ सकता है, सबसे कम कहां से आती है, या फिर किसी राजे जैसे महराज दे दिया रहेगा, 48 seat यहां से है, जैसे महराज दे दिया रहेगा, 40 यह 48 संथिंग है, सेकंड नमबर पर आती है, बिहार और महराष्टर आता है, दोनों में से कोई एक आता है, थोड़ी सी mistake हो रही है, या आप लोग चेक कर लो, सबसे कम कहां से आता है, एक एक seat कहां से आती है, यह पुछ लेगा, पानीपत की लड़ाई कब हुई थी, तो आपको याद रखना है, पानीपत की लड़ाई 1526 में हुई थी, ठीक है, फ़िफट बैटल आफ पानीपत जो हुआ था, वो 1526 में हुआ था, अब किसने किसको हराया था, इसके अंदर ये भी आपका जानना जरूरी है, तो कौन जीता था, वो चेक करोगे, पहली लड़ाई हुई थी, इसमें, स्वरी, फ़िस्ट बैटल हुआ था इसमें आपका, 1526 में, सेकेंड बैटल आफ पानीपत आपका हुआ था, वो कौन जीता था, और उसका डेट क्या था, वो भी आपको देखना है, तो second battle of Paniput था 1526 में second battle of Paniput था और 1761 में ये Maratha और अफगानों के बीच में हुआ था जहाँ अफगान ही winner रहे थे ठीक है और अकबर और हेमू के दर्मियान ये दूसरा वाला हुआ था जहाँ पर अकबर ही जीते थे ठीक है हाँ और कौनसा question बचता है इसके बाद तूतिय हिंद किसे कहा जाता है तो काफी easy है ये बहुत दिनों से ट्रेंड में question चलता है लेकिन इससे related और जो लकब दूसरे लोगों को दिये गए हैं वो भी आपको याद रखना है अमीर खुसरो इसका answer होगा एक minute में check कर लेता हूँ correct answer है क्या तूतिय हिंद correct इसका answer अमीर खुसरो ही है तो अब जिसने भी दूसरे हैं जिनको अलग-अलग लकब से नवाजा गया है अलग-अलग लकब बाद में दिया गया है जैसे अकबर के जो रतन थे वो भी याद रखना है बिरबल थे किस post पे थे और जो दूसरे मंतरी थे किस post पे थे उनके जो रतन थे वो पूरे रतनों के नाम आपको याद करना है और किस-किस post पे कौन थे वो भी याद करके रखना है वहां से question आते हैं अब यह trend हो सकता है यहां से शुरू होगा question number 9 यहाँ पर दिया गया है link राज मंदिर कहां पर है तो यह मंदिर आपका उडिसा में located है अब आप क्या करोगे जितने important और बड़े-बड़े temples है वो कहां पर located है वो और fort से भी question आ रहे है important जो बड़े-बड़े fault है वो dam से related question भी आएंगे आने वाले time में आपके इसमें तो सबसे बड़ा dam, छोटा dam, जो जो dams में कुछ खासियत होगी, जो important parks होगे वो parks भी आपको याद रखना है इसके अलावा 9 question था mention किये है इसके अलावा question fundamental right के बारे में था कि किन articles में दिया हुआ है और शायद education से related question था उसके बाद article 32 से question आ सकता है, 51 से आ सकता है, part से question बन सकता है कि first part में क्या है, parambl से question बन सकता है polity में कि parambl में क्या क्या कौन कौन से शब्द है, किस amendment में कौन से extra word उसमें add किये गए थे, amendment से question बन सकते है कि 44 amendment में क्या हुआ था, 46 amendment में क्या हुआ था, जो vote देने की I.U.A. 21 से गटा के अठरा की गई थी, कौन से अमेंडमेंट के अंतरगत की गई थी, उसके अलावा करेंट अफेर से कुछ कोश्चन होंगे, जो अभी 100 मेटर का सम्थिंग के कोश्चन आया था, कोश्चन कन्फर्म नहीं है, बस ऐसा ही कुछ तो था, ठीक है? ठीक है चलेगा, अभी तो वीडियो में इतना ही, बाखी डिटेल में रात में डिस्कस करते हैं, और भी दूसरे सब्जेक्ट के कोश्चन मिलेंगे, साथ में पूरे एक्जाम के अनलाइस करेंगे, डिफिकल्ट था, इजी था, मॉडरेट था, क्या था, आप लोग का भी एक्जाम अभी second या third shift में होता है, या कल होता है, तो वीडियो के comment box में नीचे आप लोग बता सकते हो, कोश्चन आपके जरूर लूँगा मैं, लेकिन फेक कोश्चन मत बताना, जन्मेन कोश्चन से बताना, क्योंकि ऐसे ही बच्चे कुछ लिख देते हैं, फिर यहाँ पर discuss कर लो, तो फिर चीज़ा गलत हो जाती है, लोगों का नुफसान हो जाता है, अभी के लिए वीडियो में इतना ही, चाल को सब्सक्राइब नहीं कर दो सब्सक्राइब कर लें, थैंक्यू बबे,